तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कह रहे हैं। तो बेसिकली ट्राई करो, खुद ट्राई करो, सॉल्व करने की वीडियो पॉज करो। ये कहते हैं कि at what rate should earth rotate so that apparent value of G at the equator became zero. मतलब अर्थ को मैं कितनी रोटेशन दे दूं कि अपेरेंट वैल्यू जो है वो जी की जी की जीरो हो जाए, और उस केस में लेंथ ऑफ द डे कितना होगा। तो अगर मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने जाऊंगा बच्चों, तो देखो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तो ड्यू टू रोटेशन, अगर अर्थ है अपनी एक्सिस पर ओमेगा से रोटेट कर रही है, ये अर्थ है, तो अगर ये अच्छे खासे ओमेगा से रोटेट कर रही है अपनी एक्सिस पर, ये अर्थ है और ये अपनी एक्सिस पर ओमेगा से रोटेट कर रही है, तो अगर ये ओमेगा से रोटेट कर रही है तो इस ओमेगा के रोटेशन की वजह से जो जी की वैल्यू है वो पोल को छोड़ के सब जगह चेंज हो जाती है, ठीक है। तो ये इक्वेटोरियल प्लेन है, तो यहाँ पर, यहाँ तो तुम देखोगे ड्यू टू रोटेशन जो है, आई होप कि सबको पता होगा, इतना सारा वीडियो देख रहे हो, जी रोटेशन की वजह से क्या होता है, effective G D is equal to G minus R omega square cos square lambda मेरे भाई। तो जी यहाँ तुम देखोगे कि अर्थ अगर रोटेट कर रही है तो उसके रोटेशन की वजह से जो जी की वैल्यू है वो जी, ये जो जी रेट है वो जीरो हो जा रही है, तो जीरो हो जा रही है तो G minus R omega square cos square lambda, और अगर इक्वेटर है तो इक्वेटर पे जो लैम्डा की वैल्यू होती है वो जीरो होती है, क्योंकि लैम्डा लैटिट्यूड है, किसी पॉइंट का ये वाला एंगल लैम्डा है, ठीक है। तो अगर ये ऑब्जर्वर यहीं आ जाएगा और अगर पोल पे चला जाएगा तो पोल पे लैम्डा जीरो हो जाता है, तो ये आ जाएगा G is equal to zero G minus R omega square, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि आर ओमेगा स्क्वायर जी की जो वैल्यू है, तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ से तुम देखोगे तो G upon R under root, तो ये यहाँ से देखोगे तुम तो G by R omega under root, तो दिस इज द ओमेगा, यही वो ओमेगा है। अगर इस ओमेगा से अर्थ को रोटेट करा दोगे भाई तो जी जो है वो बेसिकली कोई भी ऑब्जर्वर वेटलेसनेस में आ जाएगा एट इक्वेटर, मतलब इक्वेटर पर रहने वाला जो ऑब्जर्वर है वो वेटलेसनेस में हो जाएगा, वेटलेसनेस, क्योंकि जी जीरो हो चुका तो वेटलेसनेस आ जाएगा। बात समझ में आए। अब जब ये आ जाएगा तो पार्ट टू पूछ रहे हैं कि लेंथ ऑफ द डे, तो डे तो टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड होता है टू पाई अपॉन ओमेगा, और अगर ओमेगा चेंज हो गया क्योंकि जी चेंज हो गया तो ओमेगा चेंज हो जाएगा, तो यहाँ ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी G up G upon under root G, और अंडर रूट यहाँ से तुम देखोगे अंडर रूट जी और अंडर रूट आर। तो अंडर रूट जी और अंडर रूट आर जो है यहाँ से आर अंडर रूट, तो सारी वैल्यू अगर रखोगे यहाँ तो two pi three point one four और रेडियस, रेडियस की वैल्यू रखो यहाँ पे, तो रेडियस की वैल्यू जब रख, रखा जाएगा तो six thousand four six, six zero zero, six thousand four hundred kilometre ten की पावर थ्री मीटर, ये सब कुछ अंडर रूट, और ये आ जाएगा और G nine point eight under root. तो पूरा जब इसको सॉल्व करोगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट फोर आवर आ जाएगा, ठीक है। तो लगभग लगभग जो अर्थ है, अगर ओमेगा अर्थ तेज़ी से घूमने लगेगी, समझ रहे हो, जी की वैल्यू ओमेगा कम हो जाएगा, जी की वैल्यू जीरो हो जाएगी अगर ओमेगा फास्ट हो जाएगा तो। तो जो दिन है और रात है जो 24 घंटे का है वो 24 घंटे का नहीं होगा, 1.4 आवर का हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो ओमेगा है उस ओमेगा की वैल्यू भी मैथमेटिकली निकाल सकते हो, जी की वैल्यू 9.8 और अर्थ रेडियस यहाँ से 6400 किलोमीटर टेन की पावर थ्री मीटर, ये सब कुछ अंडर रूट रख दो। तो जब सब कुछ अंडर रूट दोगे तो ओमेगा की जो वैल्यू आ जाएगी अर्थ की वो आ जाएगी one point two, three into ten की power minus three radian per second. तो पर सेकेंड यही वही स्पेशल ओमेगा है जिसे अर्थ को रोटेट करा दोगे तो बेसिकली जो है वेटलेसनेस आ ही जाएगा बच्चों।